Hey hi everyone, I know कि आप इस वीडियो का दो तीन दिन से वेट कर रहे थे and I am extremely sorry कि इस वीडियो को लाने में थोड़ा लेट हो गया। द रीज़न इज़ कि मैं आपके मेंस के लिए कुछ इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स प्रिपेयर कर रहा था, सो दैट्स वाई थोड़ा डिले हुआ टाइम अलॉट करने में। सबसे पहले आप क्या करो, ये pdf है, इस pdf को आप मैं Telegram से डाउनलोड कर लेना। इस pdf में आपको UPPCS 2023 का जो यूपी स्पेशल का पेपर हुआ था, पेपर फाइव एंड पेपर सिक्स, उनके सारे क्वेश्चंस मिल जाएंगे। क्वेश्चन के साथ साथ यहाँ उनको मैप किया गया है कि वो सिलेबस के किस टॉपिक के साथ लिंकअप होते हैं। ये तो आपका यूपी स्पेशल का सिलेबस रहा, बट यूपी स्पेशल का सिलेबस काफ़ी हद तक जो आपके जीएस का सिलेबस होता है उससे रेजोनेट करता है। तो राइट साइड आपको जीएस के सिलेबस का भी लिंक मिल जाएगा। फॉर एग्जांपल UPPCS 2023 के पेपर फाइव का ये दो क्वेश्चन था, क्वेश्चन सेवन एंड क्वेश्चन एटीन। क्वेश्चन सेवन में पूछा था हड़प्पन सिविलाइजेशन के बारे में और क्वेश्चन एटीन में पूछा था propagation of Buddhism in UP. UP के जो इंपॉर्टेंट प्लेसेस है जहाँ पे बुद्धिज़्म प्रोपगेट किया था वो कौन-कौन से हैं। इस क्वेश्चन को आप यूपी स्पेशल के सिलेबस से लिंक करोगे तो आपका पहला टॉपिक आएगा history, civilization, culture and ancient cities of UP. और इसी चीज़ को आप जी एस वन के सिलेबस के साथ भी लिंक कर सकते हो। जी एस वन में जो आपका सिलेबस है, history of Indian culture will cover salient aspect of art form, ये क्वेश्चन जो है वो इस टॉपिक से लिंकअप है। सो, इसी तरह आप यूपी स्पेशल के सारे क्वेश्चंस को देख सकते हो कि कौन सा क्वेश्चन यूपी के सिलेबस से लिंक है और पैरेलली जीएस के सिलेबस से लिंक है। इसका क्या इंपॉर्टेंस है, मैंने इस पार्ट में क्यों डिवाइड किया है क्वेश्चन को, जहाँ पे मैंने जीएस का सिलेबस दिया है, यूपी का सिलेबस दिया है, इसकी बात हम आगे करेंगे। ये क्लासिफिकेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अगर आप यूपी स्पेशल के पेपर को अच्छे से और कम टाइम में प्रिपेयर करना चाहते हो तो। नाउ सबसे पहले आप एक चीज़ अपने दिमाग में रखो, आप ये सोच रहे होगे कि आपको ये सेकंड चांस मिला है, अ, सात तारीख को आपका पेपर पोस्टपोन हो गया, सत्रह तारीख को पेपर आपका होने वाला था, बट I would say कि आप इसको सेकंड चांस मत समझो, इसको आप अपना लास्ट चांस समझो। ऐसा मौका बहुत कम मिलता है जब पेपर कितने करीब पेपर पोस्टपोन होता है। सो आई रिक्वेस्ट एवरीवन कि आपके अंदर जितना भी जील है, जितना भी आप मेहनत कर सकते हो इस साल दे दो, क्योंकि ऐसी अपॉर्चुनिटी बार बार नहीं आती है। I want everyone, each one of you जो इस एग्ज़ाम के लिए सीरियस हैं, जो इस एग्ज़ाम को क्लियर करना चाहते हैं, आप सभी कमेंट सेक्शन में ये टाइप करो, I promise myself to give my two hundred percent. क्योंकि अब आपका कंपटीशन सिर्फ यूपी वालों से नहीं है, UPPCS वालों से नहीं है, अब आपका कंपटीशन यूपीएससी वालों से भी है, उनको भी टाइम मिल गया प्रिपेयर करने के लिए। तो अगर आप अपना दो सौ परसेंट देने के लिए तैयार नहीं हो, देन इस एग्ज़ाम की राह आपके लिए बहुत टफ हो जाएगी। स्टार्ट करने से पहले फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट हम ये देखते हैं कि एग्ज़ाम आपका कब हो सकता है, प्रोबेबल डेट्स क्या है। UPPCS ने ये बोला है कि जुलाई में एग्ज़ाम लिया जा सकता है और जुलाई में आपके पास चार डेट्स हैं।
एक सात तारीख हो गया, एक चौदह हो गया, एक इक्कीस हो गया, एक अट्ठाईस हो गया। देखो सात को सीटेट का एग्ज़ाम है। काफ़ी लोग ये भी कह रहे थे कि हो सकता है इस वजह से सात को पेपर ना हो, बट मुझे लगता है कि UPPCS का जो मेंस है वो सात से स्टार्ट होने वाला था, तो हो सकता है UPPCS सात को ही प्री का पेपर करा दे। जो मुझे मोस्ट प्रोबेबल डेट्स लगता है वो या तो सात का लगता है या तो चौदह का लगता है, गिवन कि इस दिन कोई बड़ा एग्ज़ाम ना पड़ जाए। रेस्ट आपको ये तो दिमाग में लेके चलना है कि जुलाई में आपका प्री का पेपर हो रहा है, तो अभी जुलाई का फर्स्ट वीक ही लेके चलो। आयोग अपना कैलेंडर रिलीज़ कर देगा तो बहुत कुछ क्लियर हो जाएगा। मैंने आपसे डाउट्स मांगा था, जो भी आपको डाउट्स है आप उसको पोस्ट कर सकते हो, और आपके जितने भी डाउट्स हैं उनको मैं ब्रॉडली तीन पार्ट में डिवाइड कर सकता हूँ। सबसे पहले आपके आगे का तीन मंथ का रोड मैप क्या होना चाहिए, क्या प्लान होना चाहिए। सेकंड वन इज़ कि पेपर फाइव और पेपर सिक्स को प्रिपेयर कैसे करें, and the third one is कि जो यूपीएससी दे रहे हैं वो UPPCS को कैसे बैलेंस करें। इस वीडियो में हम पहले पार्ट की बात करेंगे। इनफैक्ट जो ये वीडियो है वो तीन पार्ट में रहेगा। पहले पार्ट में हम इसको डिस्कस करेंगे, जो दूसरा वीडियो आएगा इसके बाद उसमें हम पेपर फाइव पेपर सिक्स को डिस्कस करेंगे, एंड जो थर्ड वीडियो आएगा उसमें हम यूपीएससी एंड UPPCS दोनों को कैसे लेके चलें उसकी बात करेंगे, क्योंकि तीनों डाउट अपने में ही एक सेपरेट टॉपिक है। नाउ लेट्स सी कि आपके तीन महीने का प्लान क्या होना चाहिए, और आपका प्लान ऐसा होना चाहिए कि वो साइंटिफिकली एंड प्रैक्टिकली अप्लाइड हो। एकदम बेसिक से देखें तो आज तेरह March है, आपका प्री सत्रह March को होने वाला था और आपको सात March को ये न्यूज़ मिल गई कि पेपर पोस्टपोन हो रहा है। बाकी आपके प्री का जो एग्ज़ाम है वो जुलाई में हो सकता है। नाउ मैं इसको one of the best opportunity क्यों बोलता हूँ, क्योंकि सात March को आपको पता चला कि आपका पेपर पोस्टपोन हो रहा है, और एग्ज़ाम कितने करीब होने का ये फ़ायदा होता है कि आपका most of the syllabus cover हो जाता है। If not most of the syllabus then मैं ये एज्यूम करता हूँ कि कम से कम आपने पचास परसेंट सिलेबस ख़त्म कर दिया होगा प्री का। मैं यहाँ प्री की बात कर रहा हूँ, मेंस की बात नहीं कर रहा हूँ। और ये बेयर मिनिमम है। काफ़ी लोग तो पूरा सिलेबस भी ख़त्म करके रिवाइज़ कर रहे होंगे, बट सेफ साइड के लिए मैं ये एज्यूम कर रहा हूँ कि आज तक आपने पचास परसेंट सिलेबस ख़त्म कर दिया। तो आपके पास जुलाई तक दिन कितना बचा? March का सत्रह दिन और बाकी तीन महीना, कंसिडरिंग कि आपका एग्ज़ाम जो है वो जुलाई में होगा। इन तीन महीना सत्रह दिन को हम तीन फेज़ में डिवाइड करेंगे। एक फ़ेज़ ऐसा होगा जिसमें सिर्फ आप मेंस का पढ़ोगे, दूसरा फेज़ होगा जिसमें आप प्री प्लस मेंस पढ़ोगे, और जो लास्ट फेज़ रहेगा उसमें आप एक्सक्लूसिवली सिर्फ प्री पढ़ोगे। इन तीन फेज़ को मैं थोड़ा और तोड़ूं तो आप ऐसे देख सकते हो। फर्स्ट फेज़ आपका मेंस रहेगा। मेंस आप आज से लेके पंद्रह मई तक पढ़ोगे। इसके बाद जो आपका प्री प्लस मेंस का फेज़ रहेगा वो पंद्रह मई से एक जून तक पढ़ोगे, और जो आपका एक्सक्लूसिवली प्री का फेज़ रहेगा वो एक जून से जब तक आपका एग्ज़ाम नहीं हो जाता तब तक पढ़ोगे। देखो जो ये टाइम लाइन है उसको ये कंसिडर करके बनाया गया है कि आपके प्री का एग्ज़ाम जुलाई के फर्स्ट या सेकेंड वीक में होगा। मान लो आपका एग्ज़ाम जुलाई के लास्ट वीक में चला जाता है, तब हम यहाँ पे थोड़ा ट्वीक करेंगे, थोड़ा चेंज करेंगे, बट अभी के लिए यही है। तो आपको मेंस पढ़ने के लिए कितना दिन मिलेगा? टोटल अस्सी दिन मिलेगा।
यहाँ पे आपका पैंसठ दिन हो गया, यहाँ पे आपका पंद्रह दिन हो गया। और एक्सक्लूसिवली प्री पढ़ने के लिए डेढ़ से ज़्यादा महीना मिलेगा। मिनिमम पचास परसेंट आपने प्री का पढ़ लिया है, बाकी जो फिफ्टी परसेंट रहेगा आप इन डेढ़ महीने में ख़त्म करोगे। इसके साथ साथ जब भी आप मेंस की तैयारी करोगे आपकी प्री की तैयारी भी थोड़ी बहुत होती रहेगी। प्रीलिम्स पे भी स्पेशल फोकस देना है, इसलिए मैंने यहाँ पे डेढ़ महीना दिया है, because there is no mains without pre. सबसे इंपॉर्टेंट प्री क्लियर करना है, उसके बाद ही आपको मेंस लिखने का मौका मिलेगा, तो इसीलिए आपको प्री को भी सफिशिएंट टाइम देना होगा। नाउ अगले तीन महीने का आपका रोड मैप क्या होगा। सबसे पहले आप ये करो कि 2018 से लेकर 2023 का जो UPPCS का मेंस का PYQ है उसको आप डाउनलोड कर लो मेरे Telegram CHANNEL से। मेरे Telegram CHANNEL का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Telegram पे आप जाके देखोगे तो मैंने GS paper one, GS paper two, three, four और एसए का 2018 से लेकर 2023 तक का जो ऑफिशियल पेपर है उसको अपलोड किया है, तो इसको डाउनलोड कर लेना for analysis purpose. Next mains में आपको बेसिकली क्या पढ़ना है, G S one, G S two, G S three, G S four and G S five six हो गया आपका यूपी स्पेशल। हम एसए और हिंदी को बाद में देखेंगे, इसको आप प्री के बाद भी कर सकते हो। प्री के बाद नहीं तो नहीं आयोग आपको दो महीना तो देगा ही, दो महीना मिनिमम मिलेगा, उसमें आप एसए और हिंदी आराम से कर सकते हो। इन अस्सी दिनों में क्या होगा पहले हम उसको समझते हैं। हमारा जो प्राइमरी फोकस होगा वो G S four ethics, G S five and G S six UP special को ख़त्म करना। बाकी जी एस के पेपर को अगर हम देखें तो जी एस वन जो है वो स्टैटिक होता है, जी एस टू और जी एस थ्री इसका नेचर स्टैटिक होता है, बट आपको अच्छा स्कोर करना है, अच्छा मार्क्स लाना है, दूसरों से अपना आंसर अलग करना है, तो आपको करंट अफेयर से लिंक करना पड़ेगा। स्पेशली जो आपका I R section होता है वो प्योरली करंट अफेयर बेस्ड होता है। तो जो आपके मेंस का करंट अफेयर हो गया वो मेंस 365 से हो जाएगा। विजन आई एस की बुकलेट आती है आफ्टर प्री, तो वहाँ से आप मेंस का जो भी करंट अफेयर है उसको कवर कर सकते हो। अभी बचा आपका स्टैटिक पोर्शन, और इन तीन महीनों में सारी जद्दोजहद इसी बात की होगी कि आप इन तीनों जीएस के पेपर का नोट्स प्रिपेयर कर लो और बाकी ये तीन पेपर अच्छे से प्रिपेयर कर लो, क्योंकि जो आपके यूपी स्पेशल का पेपर होता है उसको आप साइलोज में नहीं पढ़ सकते हो, उसको आप अकेले आइसोलेट करके नहीं पढ़ सकते हो, उसको आप जीएस के सिलेबस से लिंक करोगे तभी आप आराम से उस पेपर को ख़त्म कर पाओगे, नहीं तो सिर्फ पेपर फाइव और पेपर सिक्स ख़त्म करना बहुत हेक्टिक हो जाता है। जीएस के सिलेबस के साथ लिंकअप करके पढ़ोगे तो फोर्टी फिफ्टी परसेंट आपकी मेहनत कम हो जाएगी। और दूसरी बात ये भी है कि जब भी आप जीएस के आंसर्स लिखते हो, चाहे पेपर में स्पेसिफिकली पूछा हो या ना पूछा हो, आपको आंसर को यूपी से लिंक करना है। मान लो एजुकेशन का कोई क्वेश्चन आया, कोई स्किल डेवलपमेंट का क्वेश्चन आया, वहाँ पे आप सेंट्रल गवर्नमेंट की स्कीम लिख रहे हो, उसके साथ साथ यूपी का भी कुछ इनिशिएटिव लिख दो। आप यूनियन बजट के बारे में बात कर रहे हो, साथ में यूपी के बजट की भी कुछ स्कीम डाल दो। इस तरीके से आंसर करोगे तभी आपका आंसर जो है वो होलिस्टिक रहेगा। और ये चीज़ आपको दिमाग में लेके चलना है कि आप यूपी का पेपर दे रहे हो तो आपके आंसर्स में यूपी का टच होना चाहिए।
पेपर फाइव और पेपर सिक्स की बात तो हम डिटेल में करेंगे नेक्स्ट वीडियो में, बट ओवरऑल मैं सिलेबस की बात करूं तो पेपर फाइव जो है वो थोड़ा ईजी होता है as compare to paper six. तो पेपर फाइव को प्रिपेयर करने में आपको थोड़ा कम टाइम लगेगा। नाउ इन तीन महीनों के लिए आपका मैक्रो टारगेट क्या होगा? आप G S one, G S two और जी एस थ्री के सिलेबस में जो कीवर्ड्स दिए गए हैं उनके नोट्स प्रिपेयर करोगे। मैंने G S one, G S two, G S three तीनों के डिकोडेड वीडियो बनाए थे। सिलेबस के हर टॉपिक में कौन कौन सा टॉपिक आता है आप उसके नोट्स प्रिपेयर करोगे, क्योंकि एग्जाम में कीवर्ड से क्वेश्चन डायरेक्टली पूछा जाता है। फॉर एग्जाम्पल आप यहाँ देखो, ये 2023 का पेपर है, Food processing topic directly mention है जी एस थ्री में, ई टेक्नोलॉजी डायरेक्टली मेंशन है जी एस थ्री में, लैंड रिफॉर्म डायरेक्टली मेंशन है, budget making process directly mention है, ये करंट अफेयर हो गया, साइबर क्राइम डायरेक्टली मेंशन है, इसके बाद India security forces directly mention है। तो सिलेबस में जो कीवर्ड्स है उसका नोट्स आपके पास रहेगा। इन तीन महीनों में आपको रटना नहीं है कुछ, सिर्फ नोट्स प्रिपेयर करना है। जो सिलेबस में कीवर्ड दिए गए हैं उनके आप नोट्स प्रिपेयर कर लोगे तो फोर्टी फिफ्टी परसेंट काम आपका बन जाता है। बाकी जो पचास परसेंट रहता है उसमें आप आंसर राइटिंग करते हो और कंटेंट को क्यूरेट करते हो। ये पचास परसेंट आप आराम से प्री के बाद भी कर सकते हो, बशर्ते आपका नोट्स प्रिपेयर हो। सोसाइटी एंड जी एस फोर का नोट्स मैंने ऑलरेडी रिलीज़ कर दिया है, तो जो लोग वो नोट्स रेफर कर रहे हैं उसी को रेफर करते रहें, कोई सेपरेट नोट्स बनाने की ज़रूरत नहीं है। बाकी टॉपिक्स के लिए आप सिलेबस के कीवर्ड्स के नोट्स प्रिपेयर करोगे। और देखो आपको नोट्स कैसे प्रिपेयर करना है। सबसे पहले आप 2018 से 2023 तक का पेपर देख लेना। उसके बाद जो मैंने जीएस की डिकोडेड वीडियो निकाली है उस वीडियो को देख के इस pdf को अपने Telegram से डाउनलोड कर लेना और इस pdf में जो कीवर्ड दिया गया है सिंपली उन कीवर्ड्स के आप नोट्स बना लो। फॉर एग्जांपल यहाँ देखो जैसे फूड प्रोसेसिंग है तो आप नोट्स बनाओगे कि स्कोप क्या है, सिग्निफिकेंस क्या है, फूड प्रोसेसिंग का लोकेशन क्या होता है, अप स्ट्रीम डाउन स्ट्रीम रिक्वायरमेंट क्या होता है, चैलेंजेस क्या है, सप्लाई चेन मैनेजमेंट क्या होता है, रिसेंट डेवलपमेंट जो हुआ है बजट में, एफडीआई, फूड पार्क, संपदा योजना, ये सारी चीज़ क्या होते हैं। बस इसी टॉपिक का आपको नोट्स बनाना है। देखो कई बार ऐसा भी हो सकता है कि जो आपने नोट्स बनाया हो एग्जाम में डायरेक्टली क्वेश्चन उससे ना पूछा जाए, बट आप ये जान जाओ किस तरीके से आप नोट्स बनाओगे, चार पांच डायमेंशन कवर करोगे, तो चाहे जैसा भी क्वेश्चन आए आप अपने नोट्स से उसका आंसर निकाल लोगे। सो पहला टारगेट तो आपका ये हो गया। दूसरा टारगेट है आपका G S four, G S five, G S six complete करना है। G S five, G S six कैसे पढ़ना है इसको हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। एंड मैं जी एस फोर की भी डिकोडेड pdf निकाल दूंगा, इसको आप मेरे नोट्स से पढ़ सकते हो या फिर आपने अपना खुद का नोट्स बनाया है तो उसको रेफर कर सकते हो। लास्टली आपको क्या करना है, कम से कम पाँच टेस्ट देना है। एक आपको एथिक्स का देना है, दो देना है पेपर फाइव का और दो देना है पेपर सिक्स का। इतना पेपर आपको कम से कम इन तीन महीनों में देना है, बाकी पेपर आप प्री के बाद दोगे। शेड्यूल आपका क्या होना चाहिए, आपको दिनों को एलोकेट करना है two is to three ratio में, बट I would say कि टू इज़ टू थ्री से अच्छा ये है कि आप one point five is to three दो, 1.5 दिन आप जीएस को दो, बाकी तीन दिन आप यूपी स्पेशल को दो, क्योंकि अभी आपको G S one, G S two और जी एस थ्री के सिर्फ नोट्स बनाने हैं एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली आपको जी एस टू और जी एस थ्री के बनाने हैं। जी एस वन जो है उसके मोटे मोटे टॉपिक्स आप ऑलरेडी पढ़े रहते हो, आपने GEOGRAPHY ख़त्म कर दिया होगा, आपने Modern History ख़त्म कर दिया होगा, तो जी एस वन बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लेगा। जो टाइम लेगा वो जी एस टू और जी एस थ्री लेगा। किस टॉपिक को किस दिन पढ़ना है इसको हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। इन अस्सी दिनों में कम से कम चालीस पचास दिन आपका निकल जाएगा यूपी स्पेशल के लिए। दस दिन में आप जी एस फोर के बेसिक टॉपिक्स कर लोगे, बाकी बीस दिन जो G S one, G S two, G S three के नोट्स बनाने हैं उसमें एलोकेट करोगे। आप एक काम करना कि ऐसा चार्ट अपने सामने रखना और जो टाइम बीतते जाएगा, जो डे आपका पास होते जाएगा, उसको ऐसे क्रॉस कर देना। जब आप क्रॉस करोगे, जब आप विजुअली देखोगे कि मेरा टाइम बीत रहा है, तब आपको समझ में आएगा कि कितना टाइम बचा है और कितना टाइम है। बाकी दिन कैसे एलोकेट करने हैं, मान लो आपने दो दिन जीएस पढ़ा, उसके बाद तीन दिन आप यूपी पढ़ोगे, दो दिन जीएस, तीन दिन आप यूपी पढ़ोगे। और यहाँ पे भी आप GS and UP special parallelly पढ़ोगे। फॉर एग्जांपल मान लो आपने जीएस वन में आर्ट एंड कल्चर का नोट्स प्रिपेयर किया, तो इसी के पैरेलल आप यूपी स्पेशल का आर्ट एंड कल्चर करोगे। आपने Modern History किया तो इसी के पैरेलल आप यूपी स्पेशल का Modern History करोगे। आप GEOGRAPHY कवर कर रहे हो तो उसी के पैरेलल आप यूपी का GEOGRAPHY कवर करो। इस तरीके से कवर करने से आपका बर्डन बहुत कम हो जाएगा एंड बहुत कुछ आपको याद नहीं करना पड़ेगा, आपका जो एफर्ट है वो डुप्लीकेट नहीं होगा। सो आई थिंक कि आपको इन तीन महीनों को कैसे प्लान करना है और एक मोटा मोटा टारगेट आपके दिमाग में आ ही गया होगा। बाकी G S five, G S six कैसे करना है और किस दिन कौन सा टॉपिक पढ़ना है, इसकी बात हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। जितने भी इंपॉर्टेंट पी डी एफ्स हैं आप Telegram से डाउनलोड कर लेना, मेरे Telegram का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। All the very best, trust your hard work and be ready to give your दो सौ परसेंट। हार्डवर्क से तो बिल्कुल डरना ही नहीं है।